हलो दोस्तों आज हम बात करेंगे आई टीज़ाए में सभी ट्रेडों के टूल्स के बारे में तो दोस्तों जानने से पहले जो लोग हमारे चैनल पहली बारा हैं या हमारे वीडियों को पहली बार देख रहे हैं तो नीचे दिये गए लाल बटाउं को दबाकर सस्क्राइब जरू कर लें और उसके बगल में दिये गए बेल आइकन को भी जरू प्रेस कर दें ताकि हमारे अगले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे तो दोस्तों देर न करते हुए आईए जानते हैं हैमर के बारे में दोस्तों किसी वस्तू पर चोट मारने के लिए हैमर का प्रयोग करते हैं जैसे कील को ठोकना रिविट को फोर्ज करना तथा टाइट फीट पार्ट को निकालना और दोस्तों कार करने के अनुसार हैमर चार परकार के होते हैं तो आए दोस्तों इनके बारे में जानते हैं तो दोस्तों ये है क्रास पीन हैमर इसके भागों के नाम क्रास पीन, नेक, वेज, आई होल, पोल, चीक, स्ट्राइकिंग फेस, हैंडल और दोस्तो हैमर का सबसे सौप्ट भाग यानि नर्म भाग है चीक दोस्तो इस हैमर का पीन अंग्रेजी के उल्टे भी के समान होता है जबकि फेस एक दूसरे हैमर की तरह चप्टा होता है इसका प्रयोग मारकिंग करने, चीमपिंग करने तथा हलकी चोट मारने के लिए किया जाता है और दोस्तो इसके क्रास पीन का कार्य दिवार पर निसान लगाने के लिए किया जाता है इसका size इसके भार से यानी वजन से लिया जाता है और यह cast steel तथा carbon steel से बना होता है और दोस्तों इसका handle लकडी का बना होता है अब दोस्तों दूसरे hammer के बारे में जानते हैं यह है ball pine hammer इसके भागों के नाम है बाल पीन, नेक, वेज, आई होल, पोल, चिक, स्ट्रैकिंग फेस और हैंडल और दोस्तो इसका सबसे नर्म भाग है चिक दोस्तो इस हैमर का पीन बाल के समान गोल होता है जबकि फेस एक दूसरे हैमर की तरह चप्टा होता है इसका प्रयोग मार्किंग करने, चिम्पिंग करने तथा हलकी चोट मारने के लिए किया जाता है और इसके बाल पीन का कार रिविट करना और कील को और अंदर तक ठोकना दोस्तो इसका साइज इसके भार से यानि वजन से लिया जाता है और दोस्तो यह कास्ट स्टील तथा कार्बन स्टील का बना होता है इसका हैंडल लकडी का बना होता है दोस्तो अब जानते हैं तीसरे हैमर के बारे में तो दोस्तो यह है कलापीन हैमर इसके भागों के नाम हैं, कलापीन, वेज, आई होल, पोल, चिक, स्ट्रैकिंग फेश और हैंडल दोस्तो इसका सबसे नर्म भाग है चिक दोस्तो इस हैमर का पीन अंग्रेजी के सीधे भी अच्छर की तरह होता है जबकि फेस एक दूसरे हैमर की तरह चप्टा होता है इसका प्रयोग मार्किंग करने चिंपिंग करने तथा हलकी चोट मारने के लिए किया जाता है और इसके कलापीन का कार रहा है कील को निकालना और कील को सीधा करना दोस्तो इसका साइज इसके भार से यानी वजन से लिया जाता है और यह काश्ट स्टिल तथा कारबन स्टिल का बना होता है और दोस्तो इसका हैंडल लकडी का बना होता है अब दोस्तो जानते हैं चोटे हैमर के बारे में दोस्तो यह है मैलेट हैमर इसके भागो के नाम है प पूरी बाडी लकड़ी की बनी होती है। इसका साइज इसके भार से लिया आता है। दोस्तो इसका कार है धातु की पतली चादर को मोड़ना और उसे सीधा करना। तो दोस्तो अब जानते हैं दूसरे टूल के बारे में यह है ड्रील मसीन। तो दोस्तो ड्रील एक cutting tool है इसका परियोग किसी वस्तु में गोल छिद्र करने के लिए किया जाता है दोस्तो ड्रील मसीन कार करने के नुसार कई प्रकार की है तो दोस्तो आईये इनके बारे में जानते हैं दोस्तो यह है electric drill machine इसके भागों के नाम है drill bit, chuck, dark selection ring, uncompt ringer, forward reverse switch और wire और दोस्तो इसे electric drill machine इसलिए कहते हैं क्योंकि यह बिद्धूत से चलती है दोस्तो इलेक्ट्रिक डिल मसीन में एक मोटर लगी होती है जो बिद्धूत से चलता है दोस्तो इसका प्रयोग दिवाल में लकडी में डिल करने के लिए इसका प्रयोग किया रता है तो दोस्तो अब जानेंगे दूसरे डिल मसीन के बारे में दोस्तो इसका नाम है हैंड डिल मसीन दोस्तो इसके भागो के नाम है मेन हैंडल, फ्रेम, साइड हैंडल, ड्राइव विल, चक, जा, आइडियल गेर, टर्निंग हैंडल, पिनियन, डिल बिट दोस्तो इसे Hand Reel Machine इसलिए कहते हैं क्योंकि यह हाथ से चलाइ जाती है और यह हल्के कार्यों के लिए प्रयोग की जाती है जैसे लकड़ी में छिद्र करने के लिए और दिवाल में छिद्र करने के लिए इसका प्रयोग कियाता है अब दोस्तो जानेंगे तीसरे ड्रील मसीन के बारे में दोस्तो यह है जिमलेट इसके भागो के नाम है फिडिस्क्रीव, ट्विस्ट, सैंक और हैंडल दोस्तो इसका प्रयोग लकडी में छिद्र करने के लिए कियाता है इसे हाथ से घुमा घुमा का छिद्र करते हैं दोस्तो अब जानेंगे चवथे ड्रील मसीन के बारे में दोस्तो इसका नाम है रैचेट ब्रेस इसके भागो के नाम है आंगर बीट, सैल, हैंडल, हेड, रैचेट, चक दोस्तो इसका प्रयोग लकडि में छिद्र करने के लिए कियाता है, यह हाथ से चला जाती है, तो दोस्तो अब जानेंगे दूसरे टूल के बारे में, यह है Vice, जाब को जकड कर रखने के लिए Vice का प्रयोग कियाता है, जैसे जाब पर फाइलिंग करना, उस पर यह कार करने के नुसार कई प्रकार की होती है तो दोस्तो आईए इनके बारे में जानते हैं दोस्तो यह है बेंच वाइस इसके भागों के नाम है मुएवल जा, फीक्स जा, स्लाइड, बेस, हैंडल, स्पिंडल, फीक्स बाड़ी इसका कार है जाब को जकड कर रखना इसकी बाड़ी धलवा लोहा यानी कास्ट आयरन की बना जाती है और दोस्तो इसका स्पिंडल माइल्ड इस्टिल का बना होता है इसका साइज जबडों से ली जाती है जबड़ा कास्ट आयरन का बना होता है जबड़ा को उसमा प्रक्रिय एक द्वारा hard work temper कियाता है इसके जबले दाते दार होते हैं यह जाप को जगड करकता है तो दोस्तों अब जानेंगे अगले वाइस के बारे में दोस्तों यह है pipe wise इसके भागों के नाम है handle, spindle, upper jaw, lower jaw दोस्तो इसकी body ढलवा लोहा यानि cast iron की बना जाती है और इनके जबडे ढलवा steel यानि cast steel की बना जाते हैं और दोस्तो इसका प्रियोग pipe या बेलना कार छड़ को पकड़ने के लिए इसका प्रियोग की आता है तो दोस्तो अब जानेंगे अगले wise के बारे में दोस्तो इसका नाम है hand wise दोस्तो इसके भागों के नाम है wing nut, upper jaw, lower jaw, spring दोस्तो इसे hand wise इसलिए कते हैं क्योंकि इसे हाथ में पकड़ कर इसका प्रियोग की आता है दोस्तो यह wise mild steel की बना जाती है और इसकी लंबाई इसके जबड़ों से लिजाती है दोस्तो अब जानेंगे अगले wise के बारे में दोस्तो इसका नाम है C clamp इसके भागों के नाम है screw, handle, spindle, frame दोस्तो इसे भी हाथ में पकड़ कर प्रियोग की आता है इसका प्रियोग fabrication की कार्यों में करते हैं और दोस्तो इसका size इसके जबड़ों से लिजाती है यह mild steel का बना होता है बीडियों देखने के लिए धन्यवाद